Hello and welcome. आज Toys Pitara में मैं बताने वाली हूँ आपको Monopoly Board Game खेलने का सही तरीका। Monopoly 2 टू 6 प्लेयर्स के बीच में खेला जाता है एंड I guarantee you कि इस वीडियो को एक बार कंप्लीटली देख लेने के बाद आपको किसी भी और तरीके के इंस्ट्रक्शंस की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी। So let's start. इस गेम में Monopoly बोर्ड को सेंटर में रखकर ये येलो कलर में चांस कार्ड्स और ब्लू कलर में कम्युनिटी चेस्ट कार्ड्स को शफल कर कर बोर्ड पर बनी अपनी अपनी स्पेसेस पर उल्टा करके रखा जाता है। म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पर किसी भी एक प्लेयर को बैंकर बनाया जाता है और बैंकर बनना एक एडेड रिस्पॉन्सिबिलिटी है जिसमें बैंकर बैंक के मनी, प्रॉपर्टी कार्ड्स, हाउसेस और होटल्स को मैनेज करता है और बैंकर गेम में एक नॉर्मल प्लेयर की तरह ही खेलता है। तो सबसे पहले बैंकर खुद को इंक्लूड करते हुए हर एक प्लेयर को स्क्रीन पर दी गई डिनोमिनेशंस में $1500 बांटता है और बैंकर को ये ध्यान रखना है कि वो किसी भी कंडीशन में खुद के पर्सनल मनी को बैंक के मनी के साथ मिक्स नहीं कर सकता। फिर सभी प्लेयर्स अपनी चॉइस का एक एक टोकन सेलेक्ट करके उसे इस Monopoly बोर्ड पर बने गो स्पेस पर रखते हैं। गेम शुरू करने के लिए इन दो डाइस को रोल किया जाता है और जो प्लेयर डाइस टोटल में सबसे ज़्यादा स्कोर लाता है वो ही फर्स्ट टर्न चलता है। उसके बाद ये गेम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में खेला जाता है। इस गेम में प्लेयर्स अपने पैसे खर्च कर कर बोर्ड पर बनी इन प्रॉपर्टीज को खरीदते हैं और अगर कोई दूसरा प्लेयर इन प्रॉपर्टीज पर आ जाए तो उससे अपनी प्रॉपर्टी पर आने का रेंट भी वसूलते हैं। अपनी टर्न में हर प्लेयर इन दोनों डाइस को रोल करेगा और इनका जो टोटल आएगा वो प्लेयर को बोर्ड पर उतने ही स्पेसेस आगे जाना है। अब जिस जगह पर प्लेयर आके रुका उस जगह पर क्या लिखा हुआ है ये देखते हुए प्लेयर को अपना एक्शन लेना है। उसके बाद नेक्स्ट प्लेयर की बारी आएगी और वो भी ठीक इसी तरीके से अपनी टर्न चलेगा। डाइस रोल करते हुए अगर डबल्स आ जाए तो प्लेयर को बोर्ड पर बनी उतने स्पेसेस आगे जाना होगा और उस जगह पर रिक्वायर्ड एक्शन लेना होगा और फिर उसे डबल्स रोल करने की एक और चांस मिलेगी। और अगर दूसरी बारी में भी डबल्स आ जाए तो प्लेयर को अपना एक्शन उसी तरीके से कंप्लीट करना होगा, लेकिन थर्ड टाइम पर डबल्स आने पर प्लेयर को सीधा जेल में जाना होगा। Monopoly बोर्ड पर ये जो कॉलम बने हुए हैं ये ज़्यादातर प्रॉपर्टी स्पेसेस हैं। इन कलर्ड बार्स के नीचे स्ट्रीट प्रॉपर्टीज हैं और जिन स्ट्रीट प्रॉपर्टीज के ऊपर सेम कलर का बार है वो एक प्रॉपर्टी सेट माना जाता है।
जैसे कि ये तीन एक प्रॉपर्टी सेट है। उसके अलावा बोर्ड पर चार रेल रोड प्रॉपर्टीज और ये दो यूटिलिटीज भी हैं। बोर्ड पर बनी हर एक प्रॉपर्टी का एक टाइटल डीड कार्ड या फिर सिंपल वर्ड्स में कहें तो एक मैचिंग प्रॉपर्टी कार्ड है, जो कि गेम के स्टार्ट में बैंक के पास होता है। तो जब भी किसी प्लेयर का टोकन एक प्रॉपर्टी स्पेस पर आके रुकता है, जैसा कि इस केस में है, तो सबसे पहले ये चेक करना होता है कि उसका मैचिंग प्रॉपर्टी कार्ड कहाँ है। अगर कार्ड बैंक के पास है तो प्लेयर उस प्रॉपर्टी को परचेज कर सकता है और प्रॉपर्टी को परचेज करने का प्राइस यहाँ बोर्ड पर प्रॉपर्टी के नाम के नीचे ही लिखा होता है। तो प्लेयर प्रॉपर्टी की इस अमाउंट को बैंक को देकर बैंक से मैचिंग प्रॉपर्टी कार्ड लेगा और अपने सामने कार्ड को सीधा करके रख लेगा ताकि सभी प्लेयर इस प्रॉपर्टी कार्ड को आसानी से देख सके। बैंक को पेमेंट करते वक्त अगर प्लेयर के पास चेंज मनी नहीं है तो वो बैंक को अप्रोप्रिएट अमाउंट देकर चेंज वापस ले सकता है। वैसे तो बैंक का मनी अक्सर खत्म नहीं होता, लेकिन बैंक अगर चाहे तो पेपर पर लिखकर भी पेमेंट कर सकता है। अगर प्लेयर प्रॉपर्टी खरीदना ही नहीं चाहता तो बैंक उस प्रॉपर्टी का ऑक्शन करता है और फिर हर प्लेयर टेन डॉलर से शुरू करते हुए अपनी बोली लगाता है। दूसरी कंडीशन में ये भी हो सकता है कि प्लेयर किसी और की प्रॉपर्टी पर लैंड कर जाए। ऐसे में प्लेयर को उस प्रॉपर्टी का रेंट उसके ओनर को देना होगा और रेंट कलेक्ट करना भी खुद ओनर की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर नेक्स्ट टर्न से पहले ओनर अपना रेंट कलेक्ट करना भूल जाता है तो वो अपनी अपॉर्चुनिटी मिस कर देता है और फिर वो बाद में अपना रेंट कलेक्ट नहीं कर सकता। और रेंट की अमाउंट प्रॉपर्टी कार्ड के ऊपर ही लिखी होती है, जैसे कि इस केस में ओरिएंटल एवेन्यू का रेंट है सिक्स डॉलर्स। और अगर प्लेयर के पास इस कलर्ड सेट की सारी प्रॉपर्टीज हैं तो रेंट डबल हो जाता है, जो कि कार्ड पर यहाँ पर लिखा हुआ है, जैसे कि इस केस में है ट्वेल्व डॉलर्स। प्रॉपर्टी सेट पूरा होने के बाद ही प्रॉपर्टी के ऊपर हाउसेस और होटल्स लगाए जाते हैं और अगर प्रॉपर्टी के ऊपर हाउसेस या होटल है तो उसकी अमाउंट भी रेंट में पे की जाती है। यहाँ पर यह भी ध्यान रखना है कि अगर किसी एक प्रॉपर्टी सेट की कोई एक प्रॉपर्टी मॉर्टगेज यानी कि गिरवी है तब उस पर हाउसेस या होटल नहीं लगाया जा सकता। प्रॉपर्टी को मॉर्टगेज कैसे करते हैं ये गेम में आपको आगे चल के पता चलेगा। एक प्रॉपर्टी पर हाउस लगाने की कॉस्ट उस प्रॉपर्टी कार्ड के ऊपर लिखी होती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई प्लेयर इस प्रॉपर्टी पर हाउस लगाना चाहता है तो उसे हाउस खरीदने के लिए फिफ्टी डॉलर्स बैंक को पे करने होंगे।
यहाँ पर यह भी ध्यान रखना है कि जब हम एक सेट पर हाउस लगाने लगते हैं तब हमें सभी प्रॉपर्टीज पर एक सिमिलर रेशो में हाउस लगाने होते हैं। अपनी अफोर्डेबिलिटी के हिसाब से प्लेयर जितने चाहे उतने हाउसेस खरीद सकता है और वो एक प्रॉपर्टी पर मैक्सिमम फोर हाउसेस लगा सकता है। उसके बाद वो अपनी प्रॉपर्टी को होटल में अपग्रेड करता है। होटल लगाने के लिए प्लेयर को पहले अपने हाउसेस को बैंक सप्लाई को वापस देना होता है और उसके बाद उस लोकेशन पर होटल लगाया जाता है। एक प्रॉपर्टी पर मैक्सिमम एक होटल लगाया जा सकता है। गेम में बैंक के पास हाउसेस खत्म भी हो सकते हैं, तो इस कंडीशन में प्लेयर नए हाउसेस नहीं खरीद सकते और उन्हें तब तक वेट करना होगा जब तक बैंक सप्लाई में हाउसेस वापस ना आ जाए। क्योंकि गेम में हाउसेस और होटल्स को कभी भी खरीदा जा सकता है, तो इसीलिए अगर ऐसी कंडीशन आती है जिसमें एक समय में एक से ज़्यादा प्लेयर उस पर्टिकुलर बिल्डिंग को खरीदना चाहते हैं, तो इस केस में उस बिल्डिंग की ऑक्शन होती है। इसके अलावा कोई भी प्लेयर स्ट्रीट प्रॉपर्टी के अलावा रेल रोड पर भी रुक सकता है। रेल रोड की परचेज कॉस्ट बोर्ड पर ही लिखी होती है, लेकिन रेल रोड का रेंट इस बात पर डिपेंड करता है कि ओनर के पास कितने रेल रोड हैं। जैसे कि इस केस में सिंगल रेल रोड का रेंट है $25 और फोर रेल रोड होने पर वो $200 रेंट चार्ज कर सकता है। इसके अलावा बोर्ड पर दो यूटिलिटी प्रॉपर्टी भी है जिनको यूजुअल तरीके से ही खरीदा जाता है और उस यूटिलिटी कार्ड के ऊपर लिखा हुआ रेंट कलेक्ट किया जाता है। बोर्ड पर दो और स्पेसेस हैं, इनकम टैक्स और लग्जरी टैक्स। इन दोनों स्पेसेस को न तो खरीदा जा सकता है और ना ही बेचा जा सकता है, लेकिन उन पर रुकने का रेंट बैंक को दिया जाता है। बोर्ड पर कम्युनिटी चेस्ट और चांस स्पेस भी होती है। इन स्पेसेस पर पहुंचने पर प्लेयर को उस कार्ड का बोर्ड में से टॉप कार्ड उठाना पड़ता है और फिर कार्ड के इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना होता है। रिक्वायर्ड एक्शन लेने के बाद कार्ड को उसी डेक के बॉटम में रखा जाता है। लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन है, get out of the jail free card. जिस प्लेयर के पास ये कार्ड निकलता है वो इस कार्ड को अपने पास रखता है और फिर उसे जेल से फ्री में बाहर निकलने के लिए यूज़ करता है, या फिर वो इसे किसी और प्लेयर को भी एक अग्रीड प्राइस पर सेल कर सकता है। फ्री पार्किंग स्पेस पर पहुंचने से कुछ भी नहीं होता, ना तो प्लेयर को प्रॉपर्टी खरीदनी होती है और ना ही वो उसका कोई रेंट ले सकता है।
गो स्पेस पर पहुंचने से या फिर उसे क्रॉस करने से प्लेयर को बैंक से $200 मिलते हैं। जेल की स्पेस टू सेपरेट एरियाज में डिवाइडेड है, just visiting and in jail. अगर प्लेयर डाइस को रोल करने के बाद यहाँ पहुंचता है तो वो अपना टोकन जस्ट विजिटिंग एरिया में रखता है। लेकिन अगर प्लेयर एक ऐसा कार्ड उठाता है जिसमें जेल में जाने को कहा गया है, या फिर प्लेयर अगर गो टू जेल स्पेस पर पहुंचता है या थ्री टाइम्स डबल्स रोल करता है तो प्लेयर को सीधा जेल में जाना होता है। तो प्लेयर अगर जेल के जस्ट विजिटिंग सेक्शन में है तो उसे कुछ भी नहीं होगा और वो अपनी टर्न नॉर्मली चलेगा। लेकिन अगर वो इन जेल सेक्शन में है तो वो केवल तीन तरीकों से बाहर आ सकता है। पहला कि वो बैंक को $50 देकर जेल से बाहर निकले। दूसरा, वो get out of the jail free card use करे। और तीसरे तरीके में प्लेयर डबल्स थ्रो करने का रिस्क ले सकता है। अगर डबल्स आ जाता है तो प्लेयर बोर्ड पर उतनी स्पेसेस आगे चलता है और रिक्वायर्ड एक्शन लेता है। लेकिन अगर डबल्स नहीं आता तो प्लेयर की टर्न वहीं पर खत्म हो जाती है और फिर वो नेक्स्ट टर्न का वेट करता है। सेकंड टर्न में भी प्लेयर के पास डबल्स थ्रो करने के सेम वही ऑप्शंस होते हैं। लेकिन अगर थर्ड टर्न में भी डबल्स नहीं आया तो प्लेयर को बैंक को $50 देकर ही जेल से बाहर निकलना होगा। गेम के दौरान अगर आपके पास पैसे खत्म हो जाएं तो आप अपनी प्रॉपर्टीज दूसरे प्लेयर्स को एक अग्रीड प्राइस पर बेच सकते हो, लेकिन हाउसेज और होटल्स केवल बैंक को ही उनके कॉस्ट के हाफ प्राइस में बेचे जाते हैं। हाउसेज और होटल्स को बेचने का तरीका ठीक उन्हें खरीदने के तरीके के जैसा ही है। पहले होटल बेचा जाएगा और उसकी जगह पर चार हाउसेज लगाए जाएंगे और फिर एक-एक करके हर एक प्रॉपर्टी में से हाउस बेचा जाएगा। बैंक से पैसे लेने का एक और तरीका यह है कि प्लेयर अपनी प्रॉपर्टी को मॉर्टगेज या गिरवी रख सकता है। प्रॉपर्टी मॉर्टगेज करने के लिए प्लेयर पहले अपने प्रॉपर्टी कार्ड को उल्टा करके रखेगा और फिर कार्ड के बैक साइड में लिखी हुई मॉर्टगेज अमाउंट को बैंक से कलेक्ट करेगा। जब प्लेयर अपनी कोई एक प्रॉपर्टी मॉर्टगेज करता है तब वो उसका कोई रेंट भी वसूल नहीं कर सकता। लेकिन अगर मॉर्टगेज प्रॉपर्टी एक कंप्लीट सेट का हिस्सा है और अगर कोई दूसरा प्लेयर उसकी दूसरी प्रॉपर्टी पर आकर लैंड करता है तब उसे कंप्लीट सेट का रेंट देना होगा। और यही सेम रूल रेल रोड्स और यूटिलिटीज पर भी अप्लाई होता है। अगर प्लेयर अपनी मॉर्टगेज प्रॉपर्टी को दोबारा ओन करना चाहता है तो उसे बैंक को अनमॉर्टगेज अमाउंट पे करनी होगी, जो कि है मॉर्टगेज अमाउंट प्लस 10%। फिर उसके बाद प्लेयर अपना प्रॉपर्टी कार्ड सीधा करके रख सकता है।
जब कोई प्लेयर मॉर्टगेज प्रॉपर्टी खरीदता है तब उसके पास दो चॉइस होती है। या तो वो एक अग्रीड प्राइस पर दूसरे प्लेयर से मॉर्टगेज प्रॉपर्टी खरीदे और बैंक को 10% देने के बाद अपने पास मॉर्टगेज प्रॉपर्टी को उल्टा करके रखे, या फिर वो मॉर्टगेज प्रॉपर्टी को अग्रीड प्राइस पे खरीदने के साथ ही बैंक को अनमॉर्टगेज वैल्यू देकर कार्ड को अपने पास सीधा करके रखे। तो जैसे जैसे प्लेयर्स के पास पैसे खत्म हो जाते हैं तब वो अपने हाउसेस, होटल्स या फिर प्रॉपर्टीज को बेचना शुरू कर देते हैं। और जब कोई ऐसी सिचुएशन आती है जब प्लेयर को बैंक को फाइन पे करना होता है लेकिन उसके पास पेमेंट का कोई ऑप्शन नहीं होता, तब वो अपनी मॉर्टगेज प्रॉपर्टी को बैंक को बेचता है और बैंक उन प्रॉपर्टी का तुरंत ऑक्शन कर देता है। और इसी तरीके से बाकी प्लेयर्स के बैंकरप्ट हो जाने के बाद जिस प्लेयर के पास लास्ट तक प्रॉपर्टीज और पैसे बचते हैं वो ही इस गेम का विनर होता है।